जब हम अच्छे वक्त में उनको सपोर्ट कर रहे हैं उसमें तो सभी कर लेते हैं, लेकिन एक बुरे वक्त में भी तो चाहिए ना कि आप अपने उस player को सपोर्ट करें जिसने आपको वो सारी अचीवमेंट्स और वो सारी मेमोरीज दी हैं। From they cant play him to being overrated, from ICC men's Player of the Year to he should not be in the team. Shaheen Afridi has seen it all. लेकिन हम as a nation मैं समझता हूँ कि बहुत फॉरगेटफुल हैं और ज़्यादा फॉरगिविंग नहीं हैं। हम भूल जाते हैं बहुत जल्दी कि एक player ने जो है वो क्या-क्या अचीवमेंट्स की हमारे लिए, हमारे मुल्क के लिए, और वैसी क्या ज़बरदस्त मेमोरीज हमें दी हैं। Shaheen afridi जो कि दो कंसेक्यूटिव PSL उन्होंने ट्रॉफीज़ जीती लाहौर कलंदर के लिए, उससे पहले लाहौर कलंदर की कोई ट्रॉफी नहीं थी और कोई दो इन अ रो ट्रॉफीज़ जीता भी नहीं है। तो उस टाइम पे सब shaheen shaheen कर रहे थे। ICC men's player of the year बने वो 2021 के। उस वक्त अब shaheen के नारे लग रहे थे। जिस तरह से उन्होंने 2021 के World Cup में और 22 में भी बॉलिंग कराई, इंडियन प्लेयर्स को बॉलिंग कराई, उस टाइम पे सिर्फ shaheen के चर्चे लग रहे थे। तो हम वो सब चीज़ें भूल जाते हैं उस player के बारे में, वो सारे रिकॉर्ड्स जो shaheen के हैं। He is the third fastest player to achieve 100 wickets in one day internationals. जब हम अच्छे वक्त में उनको सपोर्ट कर रहे हैं उसमें तो सभी कर लेते हैं, लेकिन एक बुरे वक्त में भी तो चाहिए ना कि आप अपने उस player को सपोर्ट करें जिसने आपको वो सारी अचीवमेंट्स और वो सारी मेमोरीज दी हैं। babarazam के साथ भी यही हशर हुआ था। 2023 का साल जो था बड़ा बुरा पैच था babarazam के लिए, लेकिन एक डिफरेंस जो बाबर और shaheen में था वो ये था कि बाबर ने ऐसा नज़र आया कि अपनी गलतियों से सीखा है। 2024 का साल स्टार्ट हुआ है और हमें एक डिफरेंट तरह का babarazam देखने को मिला है। न्यूजीलैंड की सीरीज़ में वो रन्स करी जा रहे हैं, फिफ्टियाँ, PSL के अंदर सेंचुरी मार रहे हैं, रन्स कर रहे हैं, मतलब ऐसे लग रहा है कि उनसे बेहतर कोई t20 player है ही नहीं। और उन्होंने अपने हेटर्स को बेसिकली चुप करवाया है। और babarazam की ये जो सारी चीज़ें हैं उनको फैक्ट्स जस्टिफाई करते हैं। Shaheen की ऑन the other hand जो है वो बुरा पैच जो है, प्रॉब्लम is कि जो shaheen का बुरा पैच है वो ख़त्म नहीं हो रहा। मैं स्टिल ये समझता हूँ कि shaheen जो है एक वर्ल्ड क्लास player है, एक match winner है। मुझे ऐसा लगता है कि वो एक बड़े मैच का player है, टूर्नामेंट्स में परफॉर्म करता है, पहले भी हम देख चुके हैं। He just needs to learn from his mistakes, जो कि ऐसा नहीं लग रहा है कि वो कर रहे हैं। हमें पता है कि वो बड़ी अच्छी इन स्विंग बॉलिंग कराते हैं, but I think शायद तमाम बैट्समैन जो दुनिया के हैं उन्होंने उसको अच्छी तरह से स्टडी कर लिया। तो he needs to add up more variations in his bowling attack. और उसके अलावा स्पीड की काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि कमी हुई है, और कुछ लोग तो बहुत ही जाहिल हैं जो कह रहे हैं कि शादी के बाद उनकी स्पीड कम हो गई है। I don't know इस जहालत का क्या इलाज है, बट क्लियरली 2022 के World Cup में जो इंजरी हुई थी उसके बाद से हमें एक डिक्रीज नज़र आया पेस के अंदर और उस एग्रेशन के अंदर। वहीं से बेसिकली जो डाउनफॉल था shaheen का वो स्टार्ट हुआ, जैसे ही 2023 फिर स्टार्ट हुआ। क्लियरली फ़र्क पड़ता है कि आप 138 की स्पीड पर इन स्विंग कर रहे हैं और कहाँ आप 143, 144 पे इन स्विंग करते हैं, डेफिनेटली एक ड्रास्टिक डिफरेंस आता है। बट यही एक वैरायटी आपके पास नहीं होनी चाहिए, आपके पास और भी इन स्टॉक बॉल्स होनी चाहिए जिस पर आप काम करें। स्लोअर बाउंसर हो सकता है, स्लोअर यॉर्कर हो सकता है, स्लोअर वाइड हो सकती है, I don't know, different variations जो हैं वो ऐड कर सकते हैं। ये वो चीज़ें जिस पे shaheen को काम करना चाहिए। एंड I think कि वही सारी जो हमने इतने प्रेस किए थे shaheen की, maybe it got to his head and he stopped learning from his mistakes. At times ये हो जाता है, but he needs to come out of this bad patch. For me I think जो captain है वो shaheen को ही रहना चाहिए। I know अभी इस वक्त वही सारे फैंस जो पहले कह रहे थे कि यार बाबर को कैप्टनसी से हटाओ, इस वक्त वही जो है ना टॉक्सिक प्लास्टिक फैंस जो हैं वो कह रहे हैं कि यार इससे बेहतर तो बाबर ही था, उसी को बना दो। और अब रूमर्स भी सुनने में आ रहे हैं कि शायद shaheen afridi को कैप्टनसी से हटा दिया जाए। I think एक बहुत गलत मूव होगा और ये वही सब कुछ हो रहा है। वी इन अ डूम सर्कल जो pakistan cricket बोर्ड है, एक player को बनाते हैं, चढ़ाते हैं, फिर उसको जलील करके नीचे उतारते हैं। I think आप जिसको captain बनाओ उसमें थोड़ा कॉन्फिडेंस दो, जस्ट लाइक shaheen. एक सीरीज हुई अभी न्यूजीलैंड की, अभी आप psl से उसको जज नहीं कर सकते हो, तो give him some more time. And world cup से पहले I don't think उसको चेंज होना चाहिए। इनफैक्ट team को प्रॉपर जेलिन होना चाहिए। इस तरह बहुत ज़्यादा खिचड़ी मच जाएगी कि कभी shaheen बन रहा है तो पता नहीं, I don't know, Rizwan को भी बना देंगे। तो ये चीज़ें जो हैं ये मज़ीद मुश्किलें लाती हैं प्लेयर्स के लिए और team के लिए। सो I think shaheen को ही captain रहना चाहिए। एंड worldcup के बाद में भी आप लोग डिसाइड कर सकते हैं कि क्या होना चाहिए, because ज़्यादा टाइम नहीं रहेगा और बहुत ज़्यादा मैचेस अब पड़े नहीं हैं worldcup से पहले। सो ये थे मेरे analysis for Shaheen Afridi, his rise and his downfall, and I still believe he can make a comeback, and if not then he can gracefully set aside. But I think we still have a lot more of Shaheen Afridi yet. See you guys in the next one. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।